सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज जिनकी kundli लेकर के आया हूँ, इनका नाम पुनीत है। पर इनकी kundli से पहले मैं आप लोगों को दो तीन बात बता दूँ। प्रत्येक दिन का कार्यक्रम देखने के बाद कमेंट में जो कोई भी आपके दिमाग में सवाल बनते हो, चूँकि ये मानव मन हमेशा ही कुछ ना कुछ ढूंढता रहता है, और उसमें भी अगर जो कोई भी सवाल आप जानना चाहें, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से हो, मुझे कमेंट में अवश्य लिख दिया करिए और रविवार का कार्यक्रम देख लिया करिए। वहाँ सुबह दस बजे से इसी समय पे मैं उपस्थित होता हूँ। आइए अब आपको कार्यक्रम पे लेके आता हूँ। किसी भी व्यक्ति की जन्म kundli में सबसे महत्वपूर्ण उसकी kundli का पंचांग वाला हिस्सा होता है। आपकी kundli में भी पंचांग का कैसा प्रभाव आपके ऊपर पड़ रहा है ये जरूर आपको देखना चाहिए, क्योंकि आप किस तिथि को जन्मे हैं, किस नक्षत्र में जन्मे हैं, योग क्या बन रहा था, करण कौन सा बीत रहा था, नक्षत्र का प्रभाव कैसा है, दिन का प्रभाव कैसा है, मौसम, ऋतु, उत्तरायण, दक्षिणायन, गण, वर्ण आदि, ये सब आपको प्रभावित करते हैं भगवान। एक बड़ी अच्छी बात बताऊँ तो हमेशा ही आप खाली ये ग्रहों को देख करके अपने ऊपर ये नहीं कह सकते कि इन्हीं का प्रभाव खाली आपके ऊपर पड़ रहा है। तो सर इसके ऊपर बहुत सारी चीजें पड़ती हैं और ज्योतिष जो है ये सूचनाओं और आ, संभावनाओं का विज्ञान है। ये सूचना एकत्रित करता है ग्रंथों से, ग्रंथों से, और उसके बाद उसका एनालिटिकल व्यू प्रेजेंट करता है आपके सामने कि ये ऐसे अगर ग्रह बैठे होंगे, इतने अंश पे बैठे होंगे, इतनी डिग्री पे बैठे हैं, इस राशि में बैठे हैं, इनसे दृष्ट होंगे, तो ये प्रभाव देखने को मिलेगा। अगर आप इसको समझ लेंगे तो इसके एक अच्छे गुण के रूप में आपको ये बात दिख जाएगी कि आ, भविष्य में क्या घटित होने वाला है। आपके पैर वर्तमान में है पर आपके नेत्र भविष्य को झांकने की शक्ति विकसित करवा देते हैं, और ये आपको आपके जीवन में घटित होने वाली घटनाओं को पहले ही दिखाने लगते हैं। तो चूँकि ये पुरातन है, इस वजह से हम इस पे कई बार संदेह उत्पन्न कर लेते हैं अपने दिमाग में, पर वैसा है नहीं। इस पे कितने सारे ग्रंथ लिखे गए और ये आपके सामने बहुत ही बेहतर भविष्य और दरअसल ये आपके जीवन को और भी ज्यादा ब्रॉड वे में लेके आता है, और आप बहुत ही सूक्ष्म अन्वेषण करते हैं, सूक्ष्मता से अध्ययन करते हैं, धन कैसे आया, उसके पीछे का प्रोसेस क्या था और वो कहाँ खर्च हुआ। तो अगर मेरा धन सही जगह पे बिल्कुल ही आसानी से खर्च हो रहा है, अगर मेरा धन बिल्कुल ही आराम से आ रहा है और बिल्कुल ही मैं उसे सही तरीके से संतुलित कर पा रहा हूँ, मेरे ऊपर उसका कोई बाहर का दबाव नहीं काम कर रहा है, तो ये क्यों होती हैं चीजें और क्यों आखिर ये हमें प्रभावित करती हैं, इन सारे सवालों का उत्तर ज्योतिष में मिलता है।
पर उससे पहले अब आपको मैं इनकी kundli के पंचांग पे लेके आता हूँ। नंदन संवत्सर में इनका जन्म हुआ है, जिसका अर्थ आनंद भी होता है। आनंद मतलब आनंद है। सर्दी में नाक बड़ी खुजलाए। वैशाख माह में जन्मे हैं, इसका अर्थ होता है कि व्यक्ति मेहनत करने वाला होता है। पर कई बार जब वो किसी विपरीत दशाओं से गुजरता है, ध्यान से समझिएगा, जब कभी वो विपरीत दशाओं से गुजरता है तो उसको कई बार शुरू करने में उसको दिक्कत होती है। जैसे कोई भी काम जब वो आरंभ करना चाहता है तो उसको मुश्किल होती है। उत्तरायण में जन्मे हैं, इस वजह से व्यक्ति का आत्मबल ठीक होगा, पिता के साथ संबंध अच्छे होंगे और उसका व्यू बहुत अच्छा होता है, वो सकारात्मक होता है, ज्ञानी होता है, गुणी होता है, धार्मिक होता है और परिचित होता है। सबको बहुत जल्दी ही अपने निकट बुला लेने वाला होता है। ग्रीष्म ऋतु में जन्मे होने से व्यक्ति अपने जन्म स्थान से थोड़ा दूर जाकर के अगर कोई काम करे तो ये बहुत अच्छा होगा। धन कमाने के लिए भी आपको अपने जन्म स्थान से दूर जाना चाहिए। और सबसे अच्छी बात एक और होगी कि आप चीजों को कैसे देख रहे हैं, चीजों को कैसे समझ रहे हैं और तरीका कैसे है, आपका रिप्रेजेंटेशन कैसा है, ये ग्रीष्म ऋतु में। और धन कमाने की बात जहाँ तक होगी तो आप अपने जन्मस्थान से दूर जाकर के धन कमाएँगे, तभी आपका धन बचेगा, अन्यथा थोड़ा खर्च होता रहता है। बुधवार के जन्मे होने से प्रोसेस बहुत अच्छा है, आ, विचार बड़े अच्छे हैं, गणनाएँ अच्छी होती हैं, चंचलता रहती है, एक जगह एकाग्रता बनाने में थोड़ी स्थिति बंद कमजोर होती है, पर वस्तुतः ये उसका कारक क्षेत्र भी होता है। कारक वार बुधवार गणेश जी के अंतर्गत ये वार है, इसके अधिपति माने जाते हैं। पर वस्तुतः आपकी kundli में अगर बुध कमजोर होंगे तो ये चीजें मिली होने के बाद भी कुछ खालीपन के साथ मिलती हैं। तो अगर बुधवार को जन्म होता है तो व्यक्ति गणनाओं का प्रिय, गणना करने वाला और बहुत ही कॉपी पेस्ट करने वाला होता है। वो तुरंत ही किसी चीज को ग्रास्प कर लेता है और उसका व्यू बड़ा मजबूत होता है। शुक्ल पक्ष में जन्मे होने का एक सबसे अच्छा फायदा यह होगा कि व्यक्ति सुखी है, संपन्न है, मृदुभाषी है और चरित्रहीन नहीं है, प्रेमी है और सबको वो बाँध करके चलना चाहता है, ऐसा भी देखने को मिलता है। शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि के चंद्रमा शुभग्रह होते हैं, तो ये एक अच्छी बात होगी जातक के धन को लेकर के, धन के व्यय को लेकर के, मानसिक स्थिति को लेकर के, अवस्था को लेकर के, रोग को लेकर के, बीमारी, साहस, ढाढ़स, अंदर जो अकुलाहट है उसको, अंदर जो भाव बने हैं उसको कैसे वो व्यक्त करता है, उसकी अभिव्यक्ति कैसी है, वो कितना स्वतंत्र है, अंदर से कितना खिलखिलाया है, वो कितना मधुर है, वो कितना चंचलता उसके दिमाग, उसके उसके हृदय में कितनी चंचलता है, उसका स्थिर होना कितना मजबूत है, वो कितना स्थिर है, रेगुलराइज कितना है, उसके धन के आगमन की गति कैसे बन रहे हैं उसके जीवन में, वो खर्च कहाँ कर रहा है, लोगों के साथ उसके संबंध कैसे बन रहे हैं, वो कितना इमोशनल है, सेंटिमेंटल है, जुड़ रहा है तो कैसे जुड़ रहा है, प्रोसेस कैसा है उसका, मेंटल स्टेबिलिटी कैसी है, ये सारी चीजें शुक्ल पक्ष के त्रयोदशी के चंद्रमा के होने के कारण सारी की सारी चीजें व्यक्ति के पक्ष में आएंगी और वो एथिकल ही है, अनइथिकल नहीं है। मतलब वो गलत जगह से कभी भी धन नहीं कमाना चाहेगा। पूर्णेंदु होता है, इस वजह से सुंदर होता है, उसकी वाणी मिठास लिए होती है। हस्त नक्षत्र में जन्मे होने का सबसे अच्छा प्रभाव, व्यक्ति व्यवस्थित है, कुछ बड़ा नया करना चाहता है, कम्युनिकेटिव है, भुजाओं का मालिक है, पर कई बार वो बहुत छोटी-छोटी चीजों के पीछे उलझ भी जाता है, व्यवसाय करने वाला होता है। वैश्य वर्ण और देवगण के होने के कारण सबसे अच्छी बात होगी कि व्यक्ति व्यावसायिक नेचर का है तो सबको बांध करके रखना चाहता है, सबके साथ धन कमाना चाहता है। और उससे भी अच्छी बात यह है कि उसके पास राजसिक संभावनाएं बनी है, वो खाने पीने मौज करने में विश्वास रखता है, खर्च करता है, और उसकी एक और भी बहुत अच्छी बात यह है कि वो बंधा हुआ है लोगों से, रिश्तों से, नातों से, कुटुंब से, धन से, वस्तुओं से, और प्राइमरी बेस पे अगर देखें तो वो सबसे पहले अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति पे काम करता है। ऐसा ऐसा है। ये तो इनकी kundli में पंचांग की बात है, जिसमें सबसे अच्छी बात है पंचांग में कि चंद्रमा बड़े अच्छे हैं, सूर्य बड़े अच्छे हैं, गण बहुत अच्छा बना है, बुधवार का दिन बहुत अच्छा है, पक्ष शुक्ल पक्ष का बना है। इसका अर्थ एक ये होगा कि जातक की kundli में जितने भी ग्रह हैं, चाहे वो सूर्य हो, चंद्रमा हो, बुध हो, गुरु हो, ये सब अब एक्टिव होकर के, बहुत ही संतुलित होकर के परिणाम देने के लिए जाहिर करेंगे अपना मन, क्योंकि उनको पंचांग अच्छा मिला है, उसका बेस बहुत अच्छा बना है। इस kundli की सबसे अच्छी बात मैं यही बता देता हूं और आप लोगों को यह बात अच्छी लगेगी। लग्न के अधिपति जब उच्च के बैठे हों तो कहना क्या है, जिन्होंने तेरह डिग्री एक कला पे shani के नीच भंग की स्थिति को बहुत ही मजबूत किया है और यह बहुत अच्छी बात है। अगर लग्न का अधिपति धर्म भाव में उच्च का हो, दशम भाव बहुत बढ़िया, ये दूसरी सबसे अच्छी बात। mangal पराक्रम भाव में तीसरी सबसे अच्छी बात। धन भाव में शुभ ग्रह के चंद्रमा हस्त नक्षत्र अपने नक्षत्र में चौथी सबसे अच्छी बात। अष्टम भाव गुरु और बुध का बैठना, जहां दो दो ग्रहों का सामान्यतया बहुत ही बेहतर नीच भंग हुआ है। बुध ने गुरु का किया, गुरु ने बुध का किया है, सूर्य ने shani का किया है। और ये पांच, मतलब एक दो तीन चार पांच सबसे अच्छी बातें हो सकती हैं। दृष्टि के संबंध को लेकर के सबसे अच्छी बात क्या हो सकती है?
भाग्य भाव के अधिपति mangal ने mangal को देखा है, अपने राशि को देखा है। यह सबसे पहली दूसरा पहली सबसे अच्छी बात। चंद्रमा शुभ ग्रह के और उस पर गुरु स्वग्रही होकर के देख रहे हैं, यह दृष्टि का संबंध सबसे अच्छा होगा। तीसरे नंबर पर दृष्टि का संबंध ऐसे अच्छा हो सकता है कि गुरु का संबंध उच्च की दृष्टि से बारहवें भाव को देख रहा है। यहां अलग बात है, आप थोड़ी देर के लिए राहु को भूल जाइए, पर दृष्टि से राहु गुरु की दृष्टि इस भाव के लिए अच्छी मानी जाएगी। पांचवी दृष्टि के बाद सातवीं यहां पे बहुत अच्छी होगी गुरु की दृष्टि, और नवीं दृष्टि यहां पे व्यक्ति को कई बार कुछ हद तक सकारात्मक परिणाम देने के अतिरिक्त थोड़े बहुत निकट परिणाम से निगेटिविटी भी मिलती है। shani इस kundli में जहां बैठे हैं, यहां से तीसरी दृष्टि से देखेंगे तो लाभ के लिए संकेत अच्छा है, यहां पे देखेंगे तो उच्च की दृष्टि डालेंगे तो पराक्रम के लिए अच्छा होगा, और दसवीं दृष्टि से अपनी राशि को देखेंगे तो व्यक्ति के साहस, बल, पराक्रम और नौकरी आदि के लिए shani की दृष्टि अच्छी होगी। मतलब ये दो तरीके से ये जो दोनों ही ग्रह हैं आपकी kundli में, वो गुरु और shani, ये दोनों ही अच्छे बने हैं और वस्तुतः इनके परिणाम आपके पक्ष में ही आते देखे जाएंगे। अपनी दशाओं में इस kundli के लिए shani बहुत अच्छे नहीं होते तो कभी-कभी निगेटिव परिणाम दे सकते हैं। इस kundli में गुरु पंचम और अष्टम के अधिपति होने के बावजूद भी अच्छा परिणाम करेंगे। लग्नेश उच्च के हैं तो लग्न बलवान, लग्नेश बलवान और मित्र से देखे जा रहे हैं, ये सबसे अच्छी बात है। पीछे गुरु का बैठना होना, आगे शुक्र का बैठा होना, लग्नेश को शुभ कर्तरी लगेगा, धर्म भाव को शुभ कर्तरी लगेगा, तो व्यक्ति का एजुकेशन और उसका भाग्य बल बहुत अच्छा होता है। ये चीजें अच्छी हैं। आ, तो ये मैं बोल रहा था। उसके बाद तो दृष्टि की बात ये रही। भाग्य भाव के अधिपति का अष्टम में जाना निगेटिव होगा, पर गुरु वहीं बैठे हैं, इस वजह से व्यक्ति के समझने, सीखने और जो प्रोसेस है उसका सोचने का, जो विचार करने का, वो बड़ा अच्छा होगा। शुक्ल पक्ष के चतुर्दशी के चंद्रमा 18 डिग्री के बलवान, सूर्य 13 डिग्री के बलवान, shani 13 डिग्री के अवस्थागत परिणाम करेंगे। गुरु 23 डिग्री के ढलान पे हैं, इस वजह से यहां पे व्यक्ति का धर्म पक्ष और आध्यात्मिक पक्ष। मैंने याद करिए वो बात जिसमें बात बताई थी कि अगर अष्टम भाव में गुरु बैठे हों शुभ ग्रह की राशि में, या गुरु ऐसे भी बैठे हों अपनी राशि में या उच्च के होकर के, तो व्यक्ति मृत्यु के बाद देवलोक को प्राप्त करता है और अच्छा होता है। धर्म भाव के अधिपति का धर्म भाव को देखना, भाग्य का बल और गुरु का स्वग्रही होना, ये व्यक्ति का मंत्र जप और पुराने जो प्रभाव होते हैं वो भी बहुत अच्छा होता है। भाग्य भाव के अधिपति होने के बाद जन्म kundli में mangal अगर गुरु से नहीं देखे जा रहे हैं तो mangal और गुरु का जो अंतर वाला जो समय रहेगा या गुरु mangal का जो समय रहेगा वो थोड़ा बहुत कष्टप्रद हो सकता है। हालांकि mangal की दृष्टि भाग्य भाव के बाद अष्टम आठवीं दृष्टि दसवें भाव पे जा रही है, यह उनका दिग्बल क्षेत्र होगा, शुक्र पहले से बैठे हैं तो थोड़ी बहुत राहु ketu की दशाओं में परेशानी बन सकती है।
ऐसे पंचम भाव के अधिपति के साथ अष्टम भाव के भी अधिपति हैं, ये भी अच्छी बात होगी। पर यहाँ अगर स्वग्रही नहीं होते तो कष्ट वाली बात हो जाती। इस kundli के लिए कारक होते हैं सूर्य, मंगल और गुरु। ये तीनों परम मित्र और तीनों ही नैतिकीय ज़िम्मेदारी संभालने वाले ग्रह होते हैं। मतलब इनके पास ये मोरालिटी जातक को देते हैं और ये संतुलन भी पैदा करते हैं। अगर इनमें से कोई भी एक ग्रह थोड़ा गड़बड़ हो तो व्यक्ति के जीवन का जो एथिकल व्यू होता है, जो प्रामाणिक व्यू होता है, जो उसका सरकारी व्यू होता है, जो उसका आ, मतलब आप उसमें कह सकते हैं कि जो पूर्णतया किसी भी तरीके से असंवैधानिक नहीं है, जो अनैतिक नहीं है, जो अधार्मिक नहीं है, ऐसा नहीं होगा। मतलब वो धार्मिक है, नैतिकीय है और व्यवहारिक भी है। मतलब उसके जीवन में कोई भी ऐसी घटना नहीं वो घटाना चाहेगा, या ऐसे कार्यों में ऐसे अपने आप को लिप्त नहीं रखेगा जो कहीं से भी नकारात्मक हो और गड़बड़ी पैदा करते हो। उसके नियम, उसके कानून, उसके रहने का तरीका, उसके विचार करने का तरीका, उसके संबंध, उसका उसका प्रभाव, उसके व्यवहार, उसकी वाणी, उसके हर एक चीज में एक अच्छा व्यू होता है, पर्सपेक्शन उसका अच्छा होता है। वो अच्छे विचारों के साथ समाज में उतरता है और अपनी बात बहुत ही संजीदगी से रखता है और फिर वहां से निकल जाता है। व्यवहार और वाणी बिल्कुल सत्य और शुद्ध, क्योंकि चंद्रमा बहुत अच्छे हैं, उन पे किसी भी पापक ग्रह का कोई प्रभाव नहीं। उनसे पांचवें शुक्र या नवें शुक्र दाम्पत्य के क्षेत्र को मजबूत रखेंगे। गुरु और बुध जैसे दो शुभ ग्रहों का प्रभाव और क्रमशः अष्टम भाव पे सारे शुभ ग्रहों का प्रभाव होगा। गुरु भी हैं, बुध भी हैं। इस भाव में उच्च की राशि बनी है शुक्र की, इससे तीन घर आगे बैठे हैं तो लगभग ठीक होगा। केंद्र में होते तो और अच्छी बात होती। इस kundli में शुक्र बहुत बेहतर योग बनाएंगे जो जातक के जीवन को परिणाम देंगे। व्यक्ति ऊंचा ख्वाब देखेगा, ऊंचे पद की लालसा रखेगा। पर दसम भाव के अकेले शुक्र के बारे में मैंने एक बात कही थी, अगर आपकी kundli में भी ये योग बना होगा तो थोड़ा देख लीजिएगा कि दशम भाव के अकेले शुक्र और दशम भाव के अकेले मंगल व्यक्ति को करियर से संबंधित यानी कि क्षेत्र से संबंधित चिंताएं पैदा करते हैं कई बार, अगर वो अकेले हैं तो। जरा विचार करिएगा, इस भाव पे ketu की दृष्टि है, इसका अर्थ होगा कि व्यक्ति के जीवन में शुक्र अच्छे परिणाम देंगे। ketu की दशा और मंगल की दशा थोड़ी बहुत असंतुलन वाली हो सकती है, क्योंकि इस kundli के लिए शुक्र मेहनत करवाने वाले ग्रह के रूप में जाने जाते हैं। व्यक्ति को कई बार नौकरी, शुक्र की दशा चल जा, चली जाए, चल रही हो और नौकरी के योग भी उसी समय बन रहे हो, मतलब नौकरी के लिए व्यक्ति अगर मेहनत कर रहा हो तो वो शुक्र उसको परिणाम थोड़े कम दे देंगे। कुछ हद तक वो परिणाम दे सकते हैं क्योंकि वो स्वग्रही हैं इस kundli के लिए। मंगल के नक्षत्र में है, मंगल देख रहे जा रहे हैं, मंगल देख रहे हैं, तो इस वजह से शुक्र के पास एक अतिरिक्त बल होगा, पर वो जातक को ketu की दृष्टि भी बहुत लाभान्वित करेगी। शुक्र के लिए ketu का संबंध अच्छा रहेगा, वो जातक को अनुभवी और सारगर्भित बनाएंगे, उसका एक्सप्लेनेशन अच्छा होगा, वो अनुभवी है, सुगंधित है, खुशबूदार है, सुंदर है, व्यवस्थित है, परिचित है और प्रतिष्ठित भी है। mangal, सूर्य और mangal का प्रभाव बहुत सुंदर। mangal और shani का संबंध थोड़ा गड़बड़ करेगा। इस kundli के लिए shani अच्छे नहीं होते और चतुर्थ भाव के अधिपति के साथ साथ दशम भाव के, चतुर्थ भाव के अधिपति के साथ साथ सप्तम भाव के अधिपति के साथ युति करना दाम्पत्य में, और एक बड़ी अच्छी बात यह भी होगी कि यहां व्यक्ति चल अचल संपत्ति का मालिक भी बनेगा। पर यह शुक्र अभी करियर से संबंधित समस्याएं पैदा कर सकते हैं। राहु shani mangal की दशाएं कई बार गड़बड़ी पैदा कर सकती हैं। माताजी का स्वास्थ्य कमजोर हो सकता है क्योंकि कर्क राशि में बैठे हैं और चंद्रमा जन्म kundli में धन भाव में बैठ रहे हैं, तो माता के स्वास्थ्य पे व्यय होगा क्योंकि राहु की दृष्टि नीच की यहां पड़ रही है। बहुत ही डिप्लोमेट होकर के देखना पड़ता है ग्रह कहां बैठा, किस राशि में बैठा, काल पुरुष के साथ उसका सारगम्य तत्व वो, वो सा, साम्य बन रहा है कि नहीं। कर्क राशि मतलब राहु यहां बैठे, अब यहां के राहु व्यक्ति को घर में कलह भी देते हैं और अगर घर में कलह नहीं है तो उसके दिमाग में कलह हो, और कई बार व्यक्ति खुद के ही पचड़े में उलझा रहता है। चंद्रमा चूंकि अकेले हैं, इनके ठीक पीछे mangal नहीं बैठे, आगे बैठे, तो ये धनवान योग लगाएंगे। अब व्यक्ति का एक्सपेक्टेशन जो है वो जीवन से बहुत ज्यादा बड़ा होगा और वो बहुत सारी चीजें इकट्ठा भी करना चाहेगा, ये एक इसका नेचर होगा। और shani जन्म kundli में mangal को, mangal ने shani को देखा है, इस वजह से अब ये एक्सपेक्टेशन चल अचल संपत्ति को लेकर के ज्यादा हो, क्योंकि चतुर्थ स्थान mangal का बना, इस भाव से पीछे जाने पे ये भाव कमजोर हो जाएगा और इस भाव पे गुरु की दृष्टि पड़ेगी जो इसको थोड़ी शुभता देगी, पर अष्टम भाव के बैठ के हैं, इस वजह से थोड़ी परेशानी भी रहेगी। मतलब यहां पे व्यक्ति के पास आयु अच्छी होगी, अज्ञानी होगा, वो धार्मिक होगा, ज्योतिषीय ज्ञान में उसके रुचि के योग बनेंगे, वो टैरो कार्ड करे, हीलिंग करे, मंत्र पढ़े, लोगों को समझे, डीप थॉट में जाए, एनालिटिकल हो, उसके संप्रेषण की कला अच्छी हो, उसका व्यवहार अच्छा हो, उसकी वाणी अच्छी हो, वो गंभीर हो, तो ये सब कोई आश्चर्य वाली बात नहीं होगी। और वो निश्चित रूप से बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव भी होता है, क्योंकि mangal ने दशम भाव को देखा है और mangal ने सूर्य को देखा है और पंचम भाव के अधिपति स्वग्रही होकर के बुध के साथ बैठे हैं, इस कारण से व्यक्ति में क्रिएशन आ जाता है। राहु का संबंध यहां के लिए सामान्यतया ठीक नहीं है। राहु का संबंध यहां के लिए सामान्यतया सामान्य रहेगा। हालांकि राहु और गुरु का संबंध, जहां गुरु की दृष्टि व्यय को रोकेगी और अच्छी जगह पे व्यक्ति का व्यय करवाए, वहीं shani mangal rahu ketu की दशाओं में कभी-कभी जातक को अतिरेक व्यय में दूसरों के कारण अपनी चिंता बढ़ाने में देखा जा सकता है। अब मैं आपको इनकी kundli में जरा विचार करिए, लग्न स्थिर का बना, स्थिर लग्न मतलब स्थिर होकर के धीरे धीरे सारी चीजें। और ये एक ऐसा लग्न है, सिंह लग्न के जातक ऐसे होते हैं जो कभी भी किसी से समझौता नहीं करते, और ये प्रवृत्ति और भी ज्यादा बलवान हो जाएगी जब लग्नेश उच्च के हो जाएंगे। मतलब व्यक्ति के पास आयु भी जुड़ेगी, उसका परोपकार भी जुड़ेगा। और परोपकार वाली बात क्यों है, नक्षत्र पे जब चर्चा करेंगे तो सूर्य शुक्र के नक्षत्र में बैठे तो व्यक्ति जिसके साथ जुड़े उसका लाभ सोचे और कभी भी किसी के साथ दोहरी नीति ना चले, क्योंकि mangal देख रहे हैं तो याद रखिए ये बहुत अच्छी बात है कि सूर्य अगर शुक्र के नक्षत्र में हो और mangal से देखे जाते हो तो एक रिस्पॉन्सिबल प्लेनेट देख रहा है और ऊर्जा कारक ग्रह देख रहा है। इसका अर्थ होगा कि व्यक्ति सबसे पहले तो लोगों को देगा, परोपकारी होगा और निपुण होता है। किसी भी चीज में वो एकदम बहुत ही माइन्यूट लेवल पे जाकर के उसके बारे में उकेर करके चीजों को समझना चाहता है। तो ये एक अच्छी बात ही है। शुक्र अपनी राशि के लग्न से दशम स्थान में, ध्यान रखिए ये सूत्र है, लग्न से दशम स्थान में अगर कोई शुभग्रह बैठा हो तो उसे व्यक्ति के अंदर परोपकार, गुणवान, समृद्धशाली, धनवान, श्रेष्ठ और कृतज्ञ कार्यकर्ता के रूप में जाना जाता है। और कई बार तो वो मालिक भी हो जाता है कार्यकर्ता से। शुरू में मतलब बेसिक से काम करता है, बेस पे लगा होता है और उच्चस्थ बन जाता है। मतलब आरंभ हो सकता है कि व्यक्ति का थोड़ा नीचे से हो, आगे चल करके वो बहुत ही ज्यादा सिद्धहस्त हो जाता है और दानवीर के रूप में उपस्थित होता है। क्योंकि दैत्य गुरु शुक्राचार्य के बारे में क्या बात कही गई है, मृत संजीवनी विद्या का वरदान प्राप्त करने के बाद उन्होंने अपने सम, और संपूर्ण विश्व के संपूर्ण विश्व के समस्त भोग और ऐश्वर्यों के अधिपति होने के बाद, मालिक होने के बाद संपूर्ण दानवों को दे दिया। और देवासुर संग्राम में जितने भी असुर मारे गए थे सबको भगवान शिव के द्वारा प्राप्त मृत संजीवनी विद्या से सबको जिला भी दिया था। तो ये दान वाली जो बात है ये वस्तुतः सबसे आसान नहीं है। तो दान देना एक आसान बात नहीं है, क्योंकि कलयुग का सर्वप्रमुख और इसके जो पाए हैं, आपने भागवत में बात सुनी है कि कली में, कलयुग में एक पाए पे ही धर्म रहेगा, मतलब चारों पैर में से सिर्फ एक पैर ही धर्म का रहेगा और वो भी दान का रहेगा। इसका अर्थ है कि कलयुग में आप जितना देंगे उतना ही ज्यादा आप बढ़ेंगे। तो यहां पे व्यक्ति के अंदर दानशील होने का और दानी होने का गुण दिखेगा। चंद्रमा अपने नक्षत्र में और गुरु से दृष्ट, और वो भी स्वग्रही या फिर अपने नक्षत्र के, और ऊपर से शुभग्रह की राशि में जिस भाव का अधिपति उसको देख भी रहा है। धने षष्ठम में मतलब व्यक्ति अब आ, और चंद्रमा बड़े अच्छे, लाभ भाव जन्म kundli में नीच का है पर गुरु ने नीच भंग किया है तो दो दो नीच भंग राजयोग बन गए।
चंद्रमा और बुध का संबंध तो व्यक्ति अब संचार में ठीक होगा, पर डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी प्रभावित हो सकती है और वो कई बार बेवजह के तर्क में भी फंसना चाहेगा या फंस जाता है, क्योंकि राहु बारह में बैठ करके बुध को देख रहे हैं। नीच का बुध अनकंडीशनल बदलाव लेके आए और कई बार व्यक्ति तुरंत तुरंत किसी दूसरे से प्रभावित हो जाए, यह भी होगा। और वो जो कॉपी करे वो कई बार कॉपी की हुई चीज उसको रिकॉग्नाइज नहीं होती है, लोगों के द्वारा वो रिकॉग्निशन में थोड़ा कम जाए। इंटरनेट वाला क्षेत्र, communication बहुत अच्छा है, वाणी बहुत अच्छी है, मृदु है, पर वो रुक रुक करके हो या जो प्रोसेस है, थिंकिंग प्रोसेस जो है, वो बिल्कुल ही टाइम पे आउटपुट ना दे। जहां बोलना हो वहां ना बोले, थोड़ी देर बाद जाकर के व्यक्ति का दिमाग खुले। ये नीच का प्रभाव होगा। नीच भंग के कारण ये चीजें रिवाइव हो जाएंगी या फिर वो फिर से व्यक्ति उसको ग्रैब कर लेगा। पर आरंभ में तो दिक्कत होगी, क्योंकि आप जब देखेंगे तो चंद्रमा और बुध का कनेक्शन जो है वो द्वितीय एकदम बिल्कुल सप्त सप्तम का है। सम सप्तक के संबंध में होने के कारण यहां चूंकि दो चंचल प्रकृति के ग्रह, सबसे ज्यादा संवेदनशील ग्रह चंद्रमा और बुध ही माने जाते हैं, और चंद्रमा और बुध जब एक दूसरे से क्लैश करेंगे, आमने सामने होंगे, जिसमें बुध नीच का भी है, तो वो धन को, वो विचारधारा को, वो प्रोसेस को, वो आपके सोचने की क्षमता को कमजोर करेंगे। मतलब इस पे हमें गणेश जी की पूजा की आवश्यकता होगी। मंगल राहु के नक्षत्र में वक्री हैं, इस वजह से ये थोड़े से अनस्टेबल होंगे और सूर्य की और शनि की दृष्टि उन्हें कई बार, आ, यहां के अधिपति शुक्र आपके भाइयों के साथ संबंधों को तो अच्छा रखेंगे, वो भाई होगा, पर कई बार उसके साथ संबंध गड़बड़ ना हो, इस वजह से हमें ध्यान रखना होगा। और दूसरा, राहु से केंद्र में है तो कई बार वो गड़बड़ भी होता है। मतलब आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि उसके साथ संबंधों में आपको बहुत अच्छे तरीके से जाना होगा, और उसके साथ अगर नहीं भी है तो ठीक है, अगर है तो उसके साथ संबंधों को लेकर के दोहरी नीति नहीं अपनानी चाहिए और उसके साथ आयाम अच्छे स्थापित करने होंगे। मंगल यहां पे कई बार उनको मेहनती, तो अब व्यक्ति खुद भी बहुत मेहनती होता है, पर चूंकि शनि मंगल का प्रभाव रहेगा, इस कारण से मेहनती होने के बावजूद और सप्तम भाव के अधिपति दशम में ये एक अच्छी बात होगी, पर मंगल की दृष्टि यहां के लिए बहुत अच्छी है, शनि की दृष्टि यहां के लिए अच्छी है, तो दोनों का प्रभाव इस भाव यानी कि साहस, बल, पराक्रम और नौकरी वगैरह के लिए ठीक होगी, तो जातक को नौकरी वगैरह में इसका लाभ मिल सकता है। बुध अपने ही नक्षत्र में, गुरु जन्म kundli में बुध के नक्षत्र में, तो ये तो ठीक बना। आ, धन और धर्म, पुराण, वेद, उपनिषद, शास्त्र और विधियां, समझने की शक्ति, ज्ञान अच्छी और बुरी चीजों का, क्या अच्छा है क्या बुरा है, ये व्यक्ति को बहुत अच्छे तरीके से आता है। किसके साथ मित्रता करनी है, किसके साथ शत्रुता करनी है, किसके साथ व्यय करना है, किसके साथ नहीं करना है, मतलब जीवन का जो एक होप है वो ठीक होगा। पर अब पर वाली जो बात है, अगर गुरु को लेकर के एक बहुत अच्छी और बड़ी बात बोल रहा हूं, अगर गुरु आठवें, छठवें और बारहवें होंगे, इसका अर्थ होगा कि वो कई बार आपके ऐश्वर्य के लिए जो आपका आ, जो एक होता है ना ऑप्टिमिस्टिक प्रवृत्ति, मुझे ये चीज मिलेगी या मेरे पास इतना भोग होगा, मेरे पास इतना ऐश्वर्य होगा, मैं इतना ज्ञानी हूं, मैं इतना गंभीर हूं, मैं इतना सुहृदयता से जीवन जीने वाला हूं, मैं इतना आ, धर्म को अपने जीवन में मैंने धारण करके रखा है, मेरे अंदर आ, एक सकारात्मक भाव बना हुआ है लोगों को लेकर के, समाज को लेकर के, चीजों को लेकर के, आ, दुनिया को लेकर के, इस ग्रंथ को लेकर के, इस ब्रह्मांड को लेकर के, वो थोड़ा थोड़ा कम होगा। मतलब अब आपके पास भोग भी कम होगा, ऐश्वर्य भी कम होगा, सुख भी थोड़ा कम होगा, ये थोड़े थोड़े कट में जाएंगे, क्योंकि ये अष्टम में बैठा है, पंचम में तो नहीं बैठे ना। यहां पे अगर गुरु यहां बैठे होंगे तो ये सब चीज इनबिल्ट होती जाएगी, आप में जुड़ता जाए। पर यहां पे ये बैठे हैं तो आपको आयु देंगे, आपके स्वभाव को गंभीर बनाएंगे, पर अष्टम भाव से प्रभावित होने के कारण ये थोड़े कम हो जाएंगे, मतलब इनका बट्टा कटेगा। हालांकि इसके बारे में मैंने एक सूत्र बताया था कि जन्म kundli के अष्टम भाव में स्वग्रही गुरु व्यक्ति के जितने भी धार्मिक कृत्य होते हैं, सिर्फ धार्मिक कृत्य, उसके लिए वो जितने भी धार्मिक कृत्य करता है वो सब उसको परिणाम देते हैं और उसमें उसका आ, नुकसान नहीं होता है। आप ऐसे इसको समझ सकते हैं। तो इतनी बातें मैंने बताई। शुक्र इस kundli में बहुत अच्छे हैं, अगर नक्षत्र उन्हें नहीं देखता अधिपति तो गड़बड़ होती बात। shani इस kundli के लिए नीच के हैं पर अश्विनी नक्षत्र में बैठे हैं, इस वजह से उनके पास कम से कम अध्यात्म, धर्म और छोटे छोटे स्तर पे कैसे चीजों को सीखना है, कैसे समझना है, ये बहुत अच्छा होगा। राहु आपकी kundli में थोड़े गड़बड़ करेंगे, उनकी दशा आपको नौकरी छुड़वा सकती है, मिसकंसेप्शन में लेके जा सकती है, इंटरप्रिटेशन गलत हो सकता है, किसी के बारे में भाव गलत हो सकते हैं, अतिरिक्त व्यय हो सकता है, दवाइयां, माताजी का स्वास्थ्य, घर में कलह, दिमाग अशांत रहे, इस वजह से लाजवर्त। अवस्था के हिसाब से आपकी kundli में सूर्य जिस डिग्री पे बैठे हैं बहुत अच्छे, चंद्रमा बहुत बढ़िया, mangal ठीक ही है क्योंकि ये अपना काम कर लेंगे। इस kundli के लिए वो नवम भाव के अधिपति हैं, ये तो बहुत अच्छी बात है। बुध जन्म kundli में ठीक बैठा, कोई भी ग्रह मृतप्राय नहीं है, सारे ग्रह या तो युवा, क्योंकि गुरु के बाद आप शुक्र को भी देखेंगे तो ये भी ठीक है, shani भी आपकी kundli में कमजोर नहीं है, राहु जन्म kundli में ठीक ठाक है, पर राहु के बारे में मैं बात कहूंगा कि वो परेशान करेंगे आपकी kundli. तो यहां पे एक भी ग्रह आपकी kundli में निगेटिव सेंस में नहीं होगा।
पॉजिटिविटी इस kundli में है, आप जितना ज्यादा हो सके बाहर निकलिए, दूर जाइए, विदेश गमन करिए, पढ़िए खूब, रिसर्च करिए। इस kundli में नौकरी के योग तो चतुर्थ के अधिपति mangal और छठवें के अधिपति shani एक दूसरे को देख रहे हैं। चतुर्थ स्थान के बाद दशम स्थान में स्वग्रही शुक्र, सूर्य का उच्च का होना, चंद्रमा का मित्र की राशि में या मित्रवत या फिर जन्म kundli में शुभ ग्रह की राशि में बैठा होना, शुभ ग्रह होकर के गुरु का जन्म kundli में रिसर्च वाला क्षेत्र, उच्च शिक्षा के योग इस kundli में अच्छे हैं, प्रोफेसर, लेक्चरर और क्लरिकल, ये सब चीजें। मैंने बुध के बारे में बात कही है, आपको और भी ज्यादा गणित पे ध्यान देना चाहिए। बल वगैरह में अगर बात कहूंगा तो आपकी kundli में गुरु और शुक्र के पास बल अच्छा मिलेगा, शुक्र के पास बल अच्छा है, shani के पास बल कमजोर है, पर वो ठीक ही है कि आपकी kundli में ये मारक होते हैं और बहुत अच्छी बात है कि मारक ग्रह कमजोर है। पर लग्नेश और सप्तमेश के एक साथ जाने के कारण व्यक्ति के जीवन में बहुत सारे लोग आते हैं, विपरीत खास करके बहुत सारे लोग मित्र बनते हैं, कोई भी आपका शत्रु नहीं है। आप सिंह लग्न के हैं तो व्यवस्थित हैं, चीजों को देखते हैं, आप इनबिल्ट करते हैं, उसमें से डालना चाहते हैं, निकालना नहीं चाहते। संवेदनशील थोड़े कम है, आलस्य थोड़ा ज्यादा है, प्रलापी हैं, ऐसा तो नहीं कहूंगा, पर हां निश्चित रूप से व्यक्ति रिलायबल है, मजबूत है और हट्ठा कट्ठा है। आलस्य है, प्रमाद है, पेट दर्द है, नेत्र की समस्या है, कंफ्यूजन है, सफोकेशन है, कंडीशनल है, और क्या कह सकता हूं तो हठ है, जिद है, क्रोध है, बात न मानने का एक अवगुण है, बात नहीं मानते, अपनी बातों पे रहते हैं। आ, जो चीज दिमाग में बैठ जाए वो निकलने का नाम न ले, सोचने की प्रवृत्ति है, बार बार एक ही चीज को भूलना नहीं, जो चीज दिमाग में बैठ जाए वो निकले नहीं, ये सब आपके अवगुण हो सकते हैं। अच्छाइयां, ये kundli बहुत रिस्पॉन्सिबल होती है, लोगों को साथ लेकर के चलती है, ये स्वयं राजा है, सिद्धहस्त है, इसका व्यू और परसेप्शन बहुत अच्छा होता है, चीजों को समझना और उसका एक अलग दर्पण दिखाना अच्छा होता है। लोगों को गोद में उठा करके राजा जैसे पालन पोषण करते हैं वैसे ये kundli है। आप लोग इस kundli को फैलाइए, शेयर करिए कार्यक्रम, आप लोग शेयर नहीं करते और मेरे नियमित दर्शक जो है वो कमेंट करते हैं पर नए लोग कमेंट नहीं करते। मैं आप लोगों को भी बता दूं, प्रत्येक दिन के कार्यक्रम को देखने के बाद जय श्री कृष्ण अवश्य कहिए। और मुझे बहुत अच्छी बात यह लगती है कि जो कोई मुझे फोन भी करता है तो सबसे पहले जय श्री कृष्णा ही लिखता है, या बोलता है या फोन करता है तो कहता है। ये इस चैनल की सबसे बड़ी अच्छी बात है ज्योतिषीय क्षेत्र में। ये इस चैनल की, मैं समझता हूं कि ये आप लोगों के प्रभाव से, भगवत कृपा से ये गुण मेरे अंदर आया कि मैं लोगों को ये कहने के लिए कहता हूं कि आप मुझे लिख करके भेजिए या मुझे लिखिए, ये अच्छी बात है। कुछ इसी तरीके से आज के कार्यक्रम का समापन करते हैं। शाम के कार्यक्रम को देखना मत भूलिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।